हेलो एवरिवान, वेल्कम टू माई चैनल, हिंदी टेरोडेक्टरपल टू मैं हूँ पललवी, कैसे हैं आप सभी लोग, I hope आप सभी अच्छे होंगे So guys, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और नई डीडिंग और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है, कि अगर आप अपने परसन के साथ एक नो कॉंटेक्ट की सिचुएशन को फेस कर रहे हैं तो इस नो कॉंटेक्ट की सिचुएशन में उनका कैसा हाल है, ठीके तो ये चीज़े आज हम देखेंगे आपको यहाँ पर ये जरूर ध्यान रखना होगा कि रीडिंग जो भी होगी, वो जनरल कलेक्टिव और एक टाइमलेस रीडिंग होगी मैरिड अनमैरिड कोई भी परसन ये रीडिंग देख सकता है, औल साइन बेस यहाँ पर रीडिंग होगी जेंडर स्पेसिफिक नहीं होगा यानि की लड़का या लड़की कोई भी रीडिंग देख सकता है उसकी अलग गाईज अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आएं हैं आपको रीडिंग पसंद आती है कनेक्ट कर पाते हैं आप अपने आपको इस रीडिंग से तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजेगा ताकि आपके पास अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से पहुँच सके और जो लोग मेरे साथ चैनल पर पहली से ही जुड़े हुए हैं लाइक जरूर कीजेगा कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूद देना नहीं भूलिएगा उस युनिवर्स को उस डिवाइन को जिनसे आप इस रीडिंग के दौरान अपने आपको कनेक्ट करना चाते हैं ग्रेटिट्यूद देने में कंजूसी नहीं दिखाएगा क्योंकि लोट फिर करानी आपी के पास है चाहिए फिर वो माध्यम कोई भी क्यों ना हो तो यह मेरा कार्ड गिरा सफरिंग और साइलेंस ठीके ओवराल एनलजी यहाँ पर आई है पावर काईज अगर आपको मुझसे परसनल रीडिंग लेनी है तो आपको स्क्रीन पर एक इमेल आईडी मिल जाएगी आप उस इमेल आईडी पर आप मुझे मेल कर सकते हैं मेरे तक रीच आउट करने के लिए ठीके और उसकी अलग मेरा कोई भी नमबर नहीं है तो अगर कोई आपको मेरे नाम से अपना नमबर दे रहा है या दे रही है तो किरपिया करके आप उस पर भरोसा नहीं कीजेगा क्योंकि मैंने देखा कमेंट बॉक्स में हर एक कमेंट के नीचे कोई मेरे नाम से अपना नमबर दे रहा है इवन डीपी भी मेरा लगा रखा है तो मैं आपसे हार जोड़ कर रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आप वहाँ पर ये सोचकर जा रहे हैं कि वो मेरा नमबर है और आप यहाँ पर पेमेट कर देते हैं तो थोड़ा सा वेयर रहेगा क्योंकि उस चीज की लिए मैं कोई जि इनकी अनरजी देख लेते हैं जैसे यहाँ पे है कैंसर, पाइसेज और स्कॉर्पियो, करकमीन अन्वरेश्टिक राशी, जेमनाई, लिबरन अक्वेरियस, मिथुन तुला और कुम्भ राशी, एरीस की अनरजी हो गई और यह आपकी हो गई स्कॉर्पियो की अनरजी ठीक मिले थे इनकी आपका परत मन्थ है, आप लोग जो कुछ के मीजर हुआ था वह अप्रेल मन्थ में हुआ था, इस तरह से नंबर या ये मन्थ आपको लेकर चलने होंगे, जबरदस्ती कुछ भी आपको अपने आपसे रिलेट नहीं कराना है, एवन रिडिंग भी, आपको अपने आप से जबर्दस्ती नहीं रिलेट करानी है तो सवाल पर आते हैं कि इस नो कॉंटेक्ट के दौरान कैसा हाल है इस परसन का दीकि मुझे क्या दिखाई दे रहा है बेसिकली ये परसन अभी तक चीजों को बहुत हिम्मत से डील कर रहे थे यानि कि आप लोगों के बीच में जो भी ब्रेकप हुआ वा है उस ब्रेकप को ये परसन बहुत हिम्मत से बहुत पावर में रहकर डील कर रहे थे लिकिन अब इन्हें ऐसा लग रहा है कि ये या इनकी हिम्मत जो है वो जबाब दे गई है ये तूट गए है अब ये इससे ज़ादा हिम्मत नहीं जुटा पाएंगे इससे ज़ादा ये अपने आपको खड़ा नहीं रख पाएंगे इस तूफान से इस सेपरेशन से ये अपने आपको और ज़ादा सम्हाल नहीं पाएंगे तो वो चीजे अब इनके मन में चलती है यानि कि ये टूटी होई एनरजी ये बिखरी होई एनरजी इस परसन को इसकदर पधिशान करती है कि ये परसन उस चीज से शान्त भी नहीं हो पा रहे है इनके मन को शान्ती भी नहीं मिल पा रही है और ये पसन वो शांती जगा जगा ढूंटे हुए फिर रहे है जैसे कि कभी पार्क में चले गए, नीचर में चले गए, मेडिटेट कर लिया या अपने आपको बस शांत रख रहे हैं, अकेले खड़े हैं, मुझे याँ पर ये भी दिख रहे है कि दिखो आप लोगों के बी में जा रहे हैं और वही खामोशी इने ना इस कदर खामोशीयों की तरफ लेकर जा रही है, कि ये किसी से मिलना, बोलना, किसी से कनेक्ट होना भी पसंद नहीं कर पा रहे हैं, हो सकता है मुझे देखने के लिए ये किसी से बात कर लेते हो, किसी से के साथ चले जाते हो, ले आया है आपकी लाइफ में भी ट्रांसफॉर्म आया है आप भी परिशान हुए हूँ तो परिशान ये भी आपर दिख रहे हैं ट्रांसफॉर्म इनकी लाइफ में भी आया है भले आप दोनों को ऐसा लग रहा हो इस वक्त में कि मेरा जिंदगी में जो दुख है वो जादा है लेकिन दोनों की जिंदगी इस खामोशी के बाद ना पूरी तरह से पलती है क्योंकि बात करी जारी है वो यही बता रहा है कि यह पसन इस वक्त में पूरी तरह से powerless फील करते है पूरी तरह से यह powerless हो चुके हैं, तूट चुके हैं, हार चुके हैं जिन्दगी इनकी पूरी तरह से बदल गई है ये मुझे दिख रहा है ठीके और देखते हैं टैरो से मुझे कही न कही ऐसा भी दिख रहा है कि आप लोगों की बीच में जब no contact हुआ था ना स्टार्ट में हुआ था तो बहुत जादा possibility देख रही है कि ये परसन बहुत जादा बिमार हुए हूँ क्योंकि ये चीजे ना इनसे जहली नहीं गई हाला कि वो शुरुवात इन्होंने करी बात करना बंद इन्होंने करा हूँ लेकिन फिर भी वो चीजे इन्हें इसकदर त देख रही है ठीक है जिसे चार दिन बाद से इनकी तब्यत में गिरावत आनी शुरू हो गई है ये है ठीक है गाइड कीजे उनिवर्स प्लीज डिवाइन प्लीज आर्केंजिस प्लीज प्लीज इस्परेट गाइड मुझे गाइड कीजिए बताईए डिस्ट्रॉप्शन यानि की सेप्टेंबर मन्त तो दिखे मुझे क्या दिखाई दे रहा है बेसिकली नो कॉंटेक्ट के बाद इस परसन ने अपने आपको सबसे अलग कर लिया और ये परसन अकेले रहे कर कही ना कही बस आपको याद करते रहते हैं मुझे यहाँ पर यह दिख रहा है कि इस ने ऐसा जो भी इनके साथ हो रहे ना ये खुद से अपने आप से करा है ऐसा नहीं है कि इन चीजें चीजों के लिए कि किसी और ने इन पर दबाब डाला हो किसी और ने इने फोर्स करा हो लेकिन मुझे ये दिख रहा है कि इस परसन ने जब आप लोगों की बीच में relationship कुछ नहीं होता क्योंकि ये चीजें इनसान को सिर्फ तोड़ती हैं एंड में जाकर ये चीजें इनसान को अकेला ही छोड़ती हैं तो वो चीजें इनके मन में घर कर चुकी हैं इसी reason की वज़े से ये पसंद लोगों से distance maintain करते हुए दिख रहे हैं और उसमें आपको भी न अधर नहीं कर रहे हैं बात ये अपनी तरफ से gesture इसीले नहीं दे रहे हैं क्योंकि इन्हें ये लगता है प्यार नाम की कोई चीज नहीं होती अगर इंसान को जिन्दगी में सर्वाइव करना है रहना है तो उसके लिए अकेला ही रहना जरूरी है ये उसे अकेले ही रहना इन निगल रहा है लेकिन फिर भी ये परसंद अपने आपको अकेला रखना रिजर्व रखना लोगों से अलक तलक रखना ही जादा पसंद कर रहे हैं वही चीजे ने पसंद आ रही है इन चीजों से ये पसंद मन ही मन इतना ठक भी गए है क्योंकि एक इनसान कितने वक्त तक अपने आपको अकेला रख सकता है बिमार भी है परिशान भी है तो कोई साथ में सपोर्ट भी नहीं है लेकिन इस परसन के एक ऐसी सोच बन गई है कि मेरे पास्ट का जो भी experience रहा उस experience ने मुझे इतना सिखा दिया है कि जिन्दगी में अगर जीना है खुश रहना है तो अकेले ही रहना हुगा आप यहाँ पर यह देख सकते हो कोई भी card ऐसा नहीं आया है जिसमें कोई कपल दिखाई दे कोई साथी दिखाई दे अकेले ही या फिर उक साथी ढूनने की कोशिश कर रही हो नहीं यह परसन अकेले रह रहके भी ठक गए हैं और relationship को निभा कर भी ठक गए हैं वो चीजे इनके मन में अब चलती हैं यह पसना कही न कहीं लड़ लड़कर ठक गए हैं मतलब अपनी जिंदगी से अपनी खामोशियों से लड़ लड़कर ठक गए हैं लेकिन फिर भी यह पसन अपने आपको अकेला रखना ही जादा पसंद कर रहे हैं क्योंकि इन्हें ऐसा लगते हैं कि इस अकेले पन में अगर इन्हें दर्द हो रहा है तो उसकी गुनेगार ये खुद है कोई और नहीं है ये उसका ब्लेम ये किसी और पर नहीं डाल सकते हैं वो चीज़े अब इनके मन में चलती हैं वो हाल है इनका अब इस नो कॉंटेक्ट के दौरान ठीके रेस्ट इन रेजोविनेट के मामले में गाइड कीजे और बताईए यूनिवर्स कैसा हाल है इस परसन का यूनिवर्स गाइड कीजे बताईए किंग ओफ कप्स एंड फाइव फैंटिकल्स तॉरस वर्गो एंड कैप्रिकॉन व्रेश्चप करन्या एं मकर राशी यहाँ पे आया है और वहाँ पे एरीज लियो एंड साजिटेरियस मेश सिंगन धनु राशी भी आगया था तो वोर आल सभी एनरजीज हैं नमबर फाइव यानि की मई मन्त भी मुझे आपके लिए इंपोर्टन दिख रहा है बिसिकली यहाँ पर ये चीजे तो हैं कि इस नो कॉंटेक्ट के दौरान इस परसन को डर लगता है इस अकेले बन से इस इस तक एनरजी से यह परिशान होते हैं disappointment इन्हें फील होता है इन्हें ऐसा लगता है कि अंधेरे कमरे में जाकर रह गए हैं लेकिन इन्होंने इस अंधेरे पन को स्वीकार कर लिया है इसे ही अपनी destiny इन्होंने मान लिया है और ये परसन इन चीजों को बहुत practically होकर deal भी कर रहे हैं वो मुझे दिख रहा है यानि कि इस परसन की जिन्दगी में तो transform आया ही आया है लेकिन इन्होंने अपने आपको भी बदल लिया है वो चीजे दिख रही हैं बहुत जादा practical बहुत जादा rude इन्होंने अपने आपको बना लिया है इनके दिमाग में ये चीजे हैं कि इस दर्द ने मुझे इतना सिखा दिया इस दर्द ने मुझे ये चीजे सिखा दियें कि इन्सान का practical होना बहुत जादा जरूरी है क्योंकि practical होकर ही इन्सान सही से चीजों को देख पाता है या पाती है बदल गए है अकेले रहना, रिजर्व रहना, बाते शेयर ना करना, वो इन्होंने अपने आपको बना लिया है, यह यहाँ पे है, ठीक है, ट्रांस्फर्मेशन के मामले में गाइड कीज़े, बताइए, इस नो कॉंटेक्ट के धुरान क्या हाल है, कैसा हाल है इस परसन का, यूनिवर्स गाइड कीज़े, टू अफ कप्स एंड नाइन अफ सोर्स, नमबर नाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, डेफिनिटली, देखे बेसिकली इनके दिमाग में ये चीज़े सैट होई वी हैं, कि आप लोगों के बीच में जो भी रिष्टा था ना, उस रिष्टे ने मेरी किसमत को बदल द उस रिष्टे की वज़े से ही आज की डेट में मैं अकेला रह गया या रह गई, यानि कि इनके मन में कुछ इस तरह की चीज़ें हैं कि जिस रिष्टे को मैं कभी एक सोल लेवल तक अपना मानता था या मानती थी, या जिस रिष्टे में मुझे ये लगता था कि इस रिष और इसी रीजन की वज़े से ये पसन वापस से प्यार में नहीं पढ़ना चाते हैं, वापस से अपनी जिन्दगी में किसी दोस्त को नहीं लेकर आना चाते हैं, या वापस से अपनी फीलिंग्स को जाहिर नहीं करना चाते हैं, इनके मन में एक ऐसी चीजे हो गई हैं जैसे क प्यार पसे इनका भरोसा तूट गया है दोस्ती पसे रिलेशिशिप पसे इनका भरोसा तूट गया है और जो जिस भी मुकाम पर ये आज है इन्हें इस ही मुकाम पर चल कर आगे अपनी जिन्दगी को तै करना है भले इस रास्ते पर इन्हें कितना भी डर क्यों न लगे कितनी भी एंजाइटी क्यों न हो कितना भी इन्हें अकेला पन क्यों न फीलो कितना भी कोई सही से फैसला क्यों न ले पाएं लेकिन इनको ऐसा लगते कि इस प्यार ने ही मेरे को बदल दिय इस प्यार ने मेरी जिन्दगी को बदल दिया है, इस प्यार ने मुझे ये चीजों का हैसास दिला दिया कि प्यार व्यार कुछ नहीं होता है, तो basically देखो यहाँ पर ये चीज़े बहुत negative हो गए हैं ये person, बहुत बदल गए हैं, जितने कभी अपनी feelings को जाहिर करने में दिल कॉंटेक्ट में क्या हाल है अब इस परसन का गाइड कीजिए बताइए गिंग ओफ पैंटिकल्स एंड फूर अफ सोर्स नमबर फूर डेफिनेटली काफी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट मुझे दिख रहा है देखी बेसिकली यहां पर यह चीजे तो डेफिनेटली हैं कि अब इस परसन ने अपने आपको काम में पैसो में जोक लिया है यानि कि यह सारा का सारा वक्त अपना जो है सारा का सारी एनर्जी अपने कैरियर पे अपने काम पर लगाते हैं वहां पर जो भी चीजे पूछी जाती हैं वो कैरियर से रिलेटेड वर्क एरिया से रिलेटेड होती हैं कोई इंसें के रिष्टों के बारे में रिलेशिप के बारे में प्यार के बारे में नहीं पूछता या पूछती तो इस रीजन की वज़े से इस परसन ने अपने आपको शान्त रखने के लिए, हील करने के लिए, अपना पूरा का पूरा फोकस अपने दिल से शिफ्ट करके पैसो पर ग्रोथ पर लगा रखा है, मुझे यह आपर यह दिख रहा है कि जो भी कोई पसंद इस इस इनसान से दिल के मामले में, रिश्टो के मामले में, रिलेश के मामले में कोई सवाल कर लेता है, या कर लेती है, यह पसंद तुरंत उससे कट माल लेते हैं, तुरंत उससे बात करना छोड़ देते हैं, उसके सामने आना बंद कर देते हैं, इनको यह लगता है कि इस प्यार ने मुझे इतना दर्द दे दिया, और इस दर्द ने ही ये परसन अब अपना फोकल जादा लगाते हैं, ये यहाँ पर definitely है, suffering and silence के मामले में गाइड कीजे, judgment, two of swords, and overall energy है, two of wands. नमबर टू यानि की फरवरी मन्त भी आपके लिए important है, इनके मन में एक बात set हो गई है, कही न कहीं कि मेरे को ये जो दर्द मिल रहे हैं, वो मेरे करमों की सजा है, अब मैं उन करमों की सजा को जेलने के लिए, face करने के लिए मैं तयार हूँ, वो चीजे इनके मन में set हो गई हैं, और ये person कहीं न कहीं उसी confusion में रहे रहे हैं, यानि कि इन्होंने उन चीज़ों को accept कर लिया है, कि यही मेरी जिन्दगी की सचाई है, यही मेरा future है, तो वो चीजे इन्होंने accept कर ली है, इस सोच के साथ कि ये मेरे करमों की सजा है, चाहे वो इस जनम की हो, पिछले जन से हो तो यह परसंद ना काफी बदल गए्य है यह चीजे तो दिख रही हैं लेकिन यह जो बदलाव आया है न वह एक अंधेर पन की तरफ एक टिप्रेशन की तरफ इन्हें ले कर जा रहा है वो चीजें यहाँ पर दिख रहे हैं यह परसंद अपनी सोच के बारे में किसी को कुछ जाहरे नहीं करना चारे हैं किसी को बताना ही नहीं चारे हैं वो भी यहाँ पर दिख रहा है साफ साफ ठीके मुझे गही न कही ऐसा दिखाई दे रहा है कि जैसे इस परसन ने इन चीजों को accept कर लिया है कि अगर मेरी life में ठहराव है तो मुझे वो ठहराव भी मंजूर है तो वो यहाँ पर energies मुझे दिखाई दिया है इस person की तो हाल तो definitely इनका कुछ अच्छा नहीं है और कही न कही आपके person ने अपने इसी हाल से समझोता भी कर लिया है यह भी यहाँ पर दिख रहा है ठीक है चलिए यहाँ पर यह देखते हैं क्या यह इस हाल से बाप पहा निकलेंगे कभी या नहीं या इसी हाल में यह रहेंगे queen of swords four of swords justice King of Pentacles The Hangman And overall energy है The Emperor बहुत जादा जरूरत से जादा practical इस परसन ने बना लिया है अपने आपको जरूरत से जादा इस परसन ने अपने आपको emotional less बना लिया है यह energy दिख रही है आप खुद देख सकते हो यहाप पर कोई भी ऐसी energy नहीं है जिसमें मैं आपको यह बोल दू कि हाँ यह परसन दिल से सोच रही है दिल से कुछ चीजों को लेकर चल रहे है ऐसा यहाँ पर नहीं दिख रहा है बलकि ऐसी energies दिखाई दे रही है जैसे कि दिल तो इन्होंने surrender कर दिया है और यही अपनी किस्मत की सच्चाई मानकर यही universe का divine का नयाय मानकर इन्होंने इस चीज को accept कर लिया है और अपने आपको जरूरत से जादा इन्होंने practical जरूरत से जादा इन्होंने एकड़म heartless बना रख़ा है यह चीज़े है तो basically मुझे आपर यह दिख रहा है एजन की जैसे आप यह समझो की कुछ समय बाद यह बदल जाएंगे कुछ समय बाद सही हो जाएंगे तो ऐसी energies अभी तो यहाँ नहीं दिखाई दिया है रिसेंटली काईट कीज़े universe और बताईए कितना वक्त लग सकता है इस परसन को इस अनाजी से बाहर निकलने में पाहिट कीज़ आई है कितना वक्त लग सकता है ने six of cups bottom of the deck ता high pressed देखे यह चीज़े तो definitely हैं कि यह परसन जो इन्होंने अपने आपको बदल कर बना लिया है ना उससे यह वापस से सही तो हो जाएंगे लेकिन उन चीज़ों में ने वक्त लगेगा वापस से जो आपके लिए feelings हैं जसबात हैं वो definitely इनके उसी track पर आएंगे तो ज़रूर लेकिन आपको इस चीज़ के लिए wait करना पड़ेगा बहुत ज़्यादा possibility यह दिख रहे हैं कि आपर यह दिख रहे हैं कि इस वक्त में definitely यह पसन थोड़ी से गुमनाम वाले जिंदगी को ज़्यादा preference दे रहे हैं यानि कि मेरा कुछ अता पता नहीं है मैं कहा हूँ मैं कहा रह रहा हूँ या रह रही हूँ तो मैं पता नहीं लगने दूँगा या दूँगी तो वो चीज़े दिख रहे हैं definitely लेकिन इन चीज़ों में बदलाव भी आता हुआ आपको दिखाए देगा लेकिन वक्त लगेगा इतने वक्त तक आपको कही न कहीं बहुत prayer करनी पड़ेगी बहुत manifest करना पड़ेगा तो ये भी आपर है मुझे आपर possibility दिख रही है कि ये परसन अपने आपको इस energy से 6 हफ्तों से लेकर 2 महीनों के अंदर अंदर बहा निकालें इसकी possibility दिख रही है तब ही मैंने आपको बोला कि समय लगता हुआ मुझे दिख रहा है ठीके तो बहुत ऐसी energy आई है कि ये परसन इस वक्त में बहुत बड़े mental trauma से गुजर रहे हैं ये बहुत है जिसे ये accept नहीं कर पा रहे हैं लेकिन ये अपने आप पर दबाब डाल रहे हैं कि नहीं इसी चीज को accept करना होगा तो ये चीज़े यहाँ पर दिखी ठीके तो ये थी मेरी reading I hope आपको reading के माध्यम से clarity मिली हो connect कर पाए हो connect कर पाते हैं clarity मिलती है तो बताइएगा जरूर और चैनल को like, share and subscribe जरूर कीजेगा ताकि आप लोगों के लिए इसी तरह से नई-ने readings, नई-ने topics में लिकर आ सकूँ और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यू ही बना रहे आज के लिए बस इतना ही, okay भबाए